नमस्कार प्यारे बच्चों, अर्थशास्त्र की कक्षा में आप सबका स्वागत है। पिछले अध्याय में आपने जाना कि आंकड़ों का संग्रहण कैसे करते हैं। आपने प्राथमिक तथा द्वितीयक आंकड़ों के बीच अंतर को भी समझा। प्राथमिक आंकड़ों को संग्रह करने की विभिन्न विधियों तथा प्रायोगिक सर्वेक्षण, जनगणना एवं प्रतिदर्श सर्वेक्षण के बारे में भी जाना। प्रतिदर्श चुनने की दोनों तरीकों, यादृच्छिक प्रतिचयन एवं अयादृच्छिक प्रतिचयन के बारे में विस्तार से चर्चा की। प्रतिदर्श सर्वेक्षण के दौरान होने वाली त्रुटियाँ, प्रतिचयन त्रुटियाँ तथा अप्रतिचयन त्रुटियों के बारे में भी जाना। भारत की जनगणना तथा राष्ट्रीय प्रतिदर्श सर्वेक्षण संगठन को द्वितीयक आंकड़ों के स्रोत के रूप में जाना। आज की कक्षा में हम संग्रहित आंकड़ों को वर्गीकृत करके विश्लेषण के योग्य बनाने की प्रक्रिया पर चर्चा करेंगे। अनुसंधान के दौरान संग्रह किए गए आंकड़े अव्यवस्थित दशा में होते हैं। इन आंकड़ों से तुलना करना, संबंध ज्ञात करना, निर्वचन करना या उनसे कोई उपयोगी निष्कर्ष निकालना बहुत कठिन होता है। अनुसंधान के उद्देश्यों के आधार पर संग्रहित आंकड़ों से कोई उपयोगी निष्कर्ष निकालने के लिए आवश्यक है कि आंकड़ों को संक्षिप्त तथा सरल रूप में प्रस्तुत किया जाए। ऐसा करने के लिए आंकड़ों का वर्गीकरण या संगठन करने की आवश्यकता होती है। आंकड़ों का वर्गीकरण आंकड़ों को सरल तथा संक्षिप्त रूप में प्रस्तुत करने में हमारी सहायता करता है। इस कक्षा में वर्गीकरण के अर्थ व उद्देश्य, वर्गीकरण के आधार, वर्गीकरण के प्रकार के विषय में चर्चा करेंगे। सबसे पहले जानते हैं कि आंकड़ों के संगठन की आवश्यकता क्यों होती है। आप एक ऐसे पुस्तकालय के विषय में कल्पना कीजिए जिसमें पुस्तकों की अलमारियों में विषयवार पुस्तकें नहीं रखी हैं। जिस पुस्तक को जहाँ जगह मिली उसे वहीं रख दिया गया है। ऐसे पुस्तकालय में आप अपने विषय की पुस्तक ढूँढने जाते हैं तो क्या आप अपनी पुस्तक ढूंढ पाएँगे? शायद नहीं। अपरिष्कृत या अव्यवस्थित आंकड़े भी इसी प्रकार के होते हैं, जिसमें उत्तरदाताओं से प्राप्त सूचना को बिना किसी व्यवस्थित क्रम के संग्रह कर लिया जाता है। इन आंकड़ों से कोई निष्कर्ष निकालना उतना ही कठिन है जैसे अव्यवस्थित पुस्तकालय से अपनी पसंद की पुस्तक को ढूंढना। यदि अनुसंधान की गई चयन की जनसंख्या का आकार विस्तृत है तो ऐसे विस्तृत आंकड़ों से कोई निष्कर्ष निकाल पाना घास में सुई ढूँढने जैसा होगा। इन बातों को देखते हुए आंकड़ों के संग्रहण के पश्चात सबसे पहले आंकड़ों का वर्गीकरण करके उनका संगठन करने की आवश्यकता होती है। वर्गीकरण का अर्थ जानते हैं।
वर्गीकरण का तात्पर्य एक समान वस्तुओं को समूह या वर्गों में व्यवस्थित करने से है। आंकड़ों को उनकी समानता और सम्यता के आधार पर व्यवस्थित करके वर्गों या विभागों में प्रस्तुत करने की प्रक्रिया को वर्गीकरण कहते हैं। वर्गीकरण के अंतर्गत सभी समान मदों को एक वर्ग में रखा जाता है तथा सभी असमान मदों को विभिन्न वर्गों में रखा जाता है। अपरिष्कृत सांख्यिकीय आंकड़ों को उनकी विशेषता तथा शोध के उद्देश्यों के अनुसार वर्गीकृत किया जाता है, जिससे उन्हें संभालना सरल हो जाए तथा उनसे कोई उपयोगी निष्कर्ष निकालना आसान हो जाए। अब प्रश्न उठता है कि अपरिष्कृत आंकड़े क्या हैं? अवर्गीकृत आंकड़े अथवा अपरिष्कृत आंकड़े अत्यधिक अव्यवस्थित होते हैं तथा सामान्यतः यह इतने विशाल होते हैं कि इन्हें संभालना कठिन हो जाता है। अपरिष्कृत आंकड़ों से कोई सार्थक निष्कर्ष निकालना बहुत कठिन होता है, क्योंकि सांख्यिकीय गणना विधियों का प्रयोग इन पर सरलता से नहीं किया जा सकता। इस प्रकार के आंकड़ों को वर्गीकृत करके इनका उचित संगठन तथा प्रस्तुतिकरण किया जाता है। उदाहरण के लिए, यदि हम विद्यालय में प्रवेश लेने वाले विद्यार्थियों के विषय में आंकड़े एकत्र करते हैं तो इन्हें हम कक्षा, लिंग, आयु आदि के आधार पर वर्गीकृत कर सकते हैं। इससे सभी पुरुष विद्यार्थी एक वर्ग में तथा सभी स्त्री विद्यार्थी दूसरे वर्ग में रखे जाएँगे। इन वर्गों को भी आगे अन्य वर्गों में बांटा जा सकता है, जैसे आयु अनुसार वर्ग, कक्षा अनुसार वर्ग। आइए अपरिष्कृत आंकड़ों का एक उदाहरण देखते हैं। किसी परीक्षा में 100 विद्यार्थियों द्वारा अर्थशास्त्र में प्राप्त अंक निम्न प्रकार हैं। सारणी को देखिए, इसमें हमने सभी 100 विद्यार्थियों के अंकों को बिना किसी क्रम के लिख दिया है। यह अपरिष्कृत आंकड़े हैं। इस उदाहरण में 100 विद्यार्थियों के अर्थशास्त्र में अंकों की सूचना एकत्र की गई है। इन अपरिष्कृत आंकड़ों को बिना किसी वर्गीकरण के दर्शाया गया है। इस प्रकार की सारणी से क्या आप विद्यार्थियों के अंकों में तुलना कर पाएँगे या विद्यार्थियों द्वारा प्राप्त अंकों के आधार पर किसी निष्कर्ष पर पहुँच पाएँगे? शायद नहीं। और यदि इस सूची को हजारों या लाखों विद्यार्थियों के अंकों की सूची बना दिया जाए तो शायद कोई भी निष्कर्ष निकालना संभव नहीं होगा, जब तक हम इन अंकों को वर्गीकृत करके सरल या संक्षिप्त ना बना दें। वर्गीकरण के लिए हम किन विशेषताओं का चयन करते हैं, यह इस बात पर निर्भर करता है कि हमारे अध्ययन के उद्देश्य क्या है। यदि हमारे अध्ययन के उद्देश्य आर्थिक स्थिति का पता करना है तो हम परिवार की आय के आधार पर विद्यार्थियों का वर्गीकरण करेंगे। और यदि हमारे अध्ययन का उद्देश्य विद्यार्थियों के स्वास्थ्य का अनुमान लगाना है तो हम विद्यार्थियों का उनके भार, उनकी ऊंचाई तथा उनके द्वारा अनुभव की गई बीमारियों के आधार पर वर्गीकरण करेंगे। इस प्रकार वर्गीकरण के द्वारा अपरिष्कृत आंकड़ों को संक्षिप्त तथा बोधगम्य बनाया जाता है। जब एक प्रकार की विशेषताओं वाले तथ्यों को एक ही वर्ग वर्ग में रखा जाता है तो इनको ढूंढना, इनकी तुलना करना, इनमें संबंध ज्ञात करना तथा इनके आधार पर निष्कर्ष निकालना सरल हो जाता है। हमने अध्याय दो में हर दस साल बाद होने वाली भारत की जनगणना के विषय में चर्चा की थी। भारत की विशाल जनसंख्या से प्राप्त अपरिष्कृत आंकड़े भी बहुत विशाल तथा विखंडित होते हैं। उनसे कोई अर्थपूर्ण निष्कर्ष निकालना लगभग असंभव होता है। लेकिन जब इन्हीं आंकड़ों को लिंग, शिक्षा, वैवाहिक स्थिति, व्यवसाय, आयु, निवास आदि के अनुसार वर्गीकृत कर दिया जाता है, तब भारत की जनसंख्या की संरचना तथा विशेषताओं को आसानी से समझा जा सकता है। तथा राज्य के अनुसार, जिले अनुसार तुलना करना और निष्कर्ष निकालकर भविष्य की योजनाएँ बनाना सरल हो जाता है। हम आंकड़ों का वर्गीकरण करते क्यों हैं? आंकड़ों का वर्गीकरण करने के कुछ उद्देश्य होते हैं। आइए इन उद्देश्यों के बारे में जानते हैं। सबसे पहला उद्देश्य, आंकड़ों का वर्गीकरण आंकड़ों के समूह को संक्षिप्त तथा सरल रूप में प्रस्तुत करने में सहायक होता है। दूसरा इसका उद्देश्य है, आंकड़ों का वर्गीकरण आंकड़ों के समूह को समानता तथा साम्यताओं के आधार पर विभाजित करता है, जिससे हम एक विशेषता का दूसरी विशेषता से तुलना कर पाते हैं और इनके बीच तुलना करना संभव हो जाता है। तीसरी विशेषता, वर्गीकरण द्वारा अव्यवस्थित आंकड़ों को व्यवस्थित ढंग से प्रस्तुत किया जाता है, जिससे अनुसंधानकर्ता को किसी उपयोगी निष्कर्ष पर पहुँचने में मदद मिलती है। इसका चौथा उद्देश्य है कि आंकड़ों का वर्गीकरण आंकड़ों के सारणीयन तथा उनके आधार पर सांख्यिकीय विश्लेषण का आधार प्रदान करता है। अव्यवस्थित आंकड़ों का सांख्यिकीय विश्लेषण करना बहुत कठिन है। पांचवा उद्देश्य है आंकड़ों का वर्गीकरण आंकड़ों को एक वैज्ञानिक एवं उपयोगी ढांचा प्रदान करता है, जिससे आंकड़ों की सभी संभव विशेषताओं को ढूँढने तथा उन्हें पहचानने में सहायता मिलती है। आंकड़ों के वर्गीकरण में कुछ विशेषताएँ होनी चाहिए जो इस प्रकार है। पहला, वर्गीकरण के अंतर्गत बनाए गए वर्गों तथा उसमें शामिल की जाने वाली सभी मदों को पूर्व निर्धारित कर लेना चाहिए।
जिससे वर्गीकरण में स्पष्टता बनी रहे कि कौन सी मद किस वर्ग में जाएगी। दूसरा, एक अच्छे वर्गीकरण में प्रत्येक वर्ग की सभी इकाइयाँ समान गुण वाली होनी चाहिए। इससे सजातीयता बनी रहती है तथा उनके बीच में तुलना करना सरल हो जाता है तथा कोई सार्थक निष्कर्ष निकाला जा सकता है। तीसरा, वर्गीकरण में वर्गों का निर्माण अनुसंधान के उद्देश्य के अनुकूल होना चाहिए। एक प्रकार के आंकड़ों के वर्गों में उद्देश्य की अनुरूपता भिन्न हो सकती है। चौथी विशेषता, वर्गीकरण के वर्गों का निर्माण इतना विस्तृत होना चाहिए कि अनुसंधान के लिए संग्रह किए गए सभी आंकड़े किसी न किसी वर्ग में आ जाए। कोई भी इकाई वर्गीकरण से बाहर नहीं रहनी चाहिए। पांचवा, आंकड़ों के वर्गीकरण का आधार एक समान होना चाहिए। इससे आंकड़ों में स्थिरता बनी रहती है। छठा, आंकड़ों का वर्गीकरण लोचदार होना चाहिए। इसमें उद्देश्यों की आवश्यकता के अनुसार विभिन्न वर्गों में परिवर्तन करने की संभावना होनी चाहिए। अब प्रश्न यह उठता है कि आंकड़ों का वर्गीकरण किस आधार पर किया जाए? तो आंकड़ों का वर्गीकरण आंकड़ों की विशेषताओं के आधार पर किया जाता है। आंकड़ों का वर्गीकरण करने के लिए आंकड़ों के वर्ग या समूह कई तरीकों से बनाए जा सकते हैं। आप आंकड़ों को किस प्रकार से वर्गीकृत करना चाहते हैं, यह आपके अनुसंधान के उद्देश्य तथा संग्रह किए गए आंकड़ों की विशेषताओं पर निर्भर करता है। आइए अब हम आंकड़ों के वर्गीकरण की चार विधियों की चर्चा करते हैं। पहला, आंकड़ों का काल के आधार पर वर्गीकरण। समय के अनुसार आंकड़ों को वर्गीकृत किए जाने को काल अनुक्रमिक वर्गीकरण कहते हैं। इस प्रकार के वर्गीकरण में समय के आधार पर आंकड़ों को वर्गीकृत किया जाता है, जैसे दशक, वर्ष, तिमाही, मासिक, साप्ताहिक या दैनिक आदि। समय काल या समय अवधि के आधार पर आंकड़ों को वर्गीकृत कर दिया जाता है। उदाहरण के लिए मासिक वर्षा, साप्ताहिक मूल्य वृद्धि, दैनिक तापमान, वार्षिक कृषि उत्पादन आदि। इसमें काल को अर्थात समय को आरोही या अवरोही क्रम में वर्गीकृत किया जाता है। काल अनुक्रमिक वर्गीकरण का एक उदाहरण आप देखिए। भारत की जनसंख्या दी गई है इस सारणी में। वर्ष 1951 से लेके 2011 तक भारत की जनसंख्या दी गई है। इस उदाहरण में भारत की जनसंख्या को समय के आधार पर आरोही क्रम में वर्गीकृत किया गया है। प्रत्येक दशक की जनगणना के आधार पर भारत की जनसंख्या के आंकड़े वर्गीकृत किए गए हैं।
इस सारणी से हम सरलता से तुलना करके निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि किस दशक में जनसंख्या में वृद्धि दर सबसे अधिक रही तथा किस दशक में जनसंख्या में वृद्धि दर सबसे कम है। आंकड़ों के वर्गीकरण का दूसरा आधार है आंकड़ों का स्थान के आधार पर वर्गीकरण। स्थान के आधार पर आंकड़ों को वर्गीकृत किए जाने को स्थानिक वर्गीकरण कहते हैं। इस प्रकार के वर्गीकरण में भौगोलिक स्थिति के संदर्भ के अनुसार आंकड़ों को वर्गीकृत किया जाता है, जैसे देश, राज्य, शहर, जिला, कस्बा या गाँव। भारत में जनसंख्या के आंकड़ों को राज्यों के अनुसार वर्गीकृत किया जाता है, जिससे हमें राज्यों के बीच में तुलना करने में सरलता होती है। कौन सा राज्य कृषि उत्पादन में आगे है? कौन सा राज्य साक्षरता दर में अव्वल नंबर पर है? किस राज्य में प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक है? यह सब निर्णय हम स्थानिक वर्गीकरण के आधार पर ही ले पाते हैं। स्थानिक वर्गीकरण का एक उदाहरण देखिए। इस सारणी में विभिन्न देशों में गेहूँ की उपज के आंकड़े दिए गए हैं और इन्हें देशों के आधार पर वर्गीकृत किया गया है। इस उदाहरण में विभिन्न देशों की भौगोलिक स्थिति के आधार पर गेहूँ की उपज के आंकड़ों का वर्गीकरण किया गया है। छह देशों में प्रति एकड़ गेहूँ की उपज के आंकड़ों के अनुसार वर्गीकृत किया गया है। इससे विभिन्न देशों में यह तुलना की जा सकती है कि किस देश में गेहूँ की उपज अधिक है तथा किस देश में गेहूँ की उपज कम है, तथा यह निष्कर्ष सरलता से निकाला जा सकता है कि किस देश में गेहूँ के उत्पादन की बेहतर तकनीक है। आंकड़ों के वर्गीकरण का तीसरा आधार है आंकड़ों का गुणों के आधार पर वर्गीकरण करना। गुण एक ऐसी विशेषता होती है जिसे संख्या में व्यक्त नहीं किया जा सकता। गुण को केवल गुणात्मक विशेषता की उपस्थिति या अनुपस्थिति के आधार पर वर्गीकृत किया जा सकता है। गुणात्मक विशेषताओं पर आधारित आंकड़ों का ऐसे वर्गीकरण को गुणात्मक वर्गीकरण कहा जाता है। उदाहरण के लिए धर्म, जाति, लिंग, राष्ट्रीयता, साक्षरता, वैवाहिक स्थिति आदि ऐसे गुण हैं जिनका परिमाणन नहीं किया जा सकता। जब गुणों के आधार पर वर्गीकरण करना होता है, तब मदों के अंतर गुणों की उपस्थिति या अनुपस्थिति के आधार पर किया जाता है। एक गुण की विशेषताओं में अंतर किसी प्राकृतिक सीमांकन के आधार पर किया जाता है।
इस प्राकृतिक अंतर के आधार पर उस समूह का निश्चित कर सकते हैं जिसमें किसी एक विशेष मद को वर्गीकृत किया जाना है। उदाहरण के लिए, यदि हम साक्षरता के आधार पर वर्गीकरण करते हैं, तब एक समूह अक्षर ज्ञान वाले व्यक्तियों का होगा तथा दूसरा समूह उन व्यक्तियों का होगा जिन्हें अक्षर का ज्ञान नहीं है या वह निरक्षर हैं। गुणात्मक विशेषता के आधार पर वर्गीकरण दो प्रकार का होता है। किसी एक गुण के आधार पर किया जाने वाला साधारण वर्गीकरण तथा एक से अधिक गुणों के आधार पर किया जाने वाला बहुगुणीय वर्गीकरण। गुणात्मक वर्गीकरण का उदाहरण। इस उदाहरण में किसी देश की जनसंख्या को गुणात्मक चर लिंग के आधार पर वर्गीकृत किया गया है। प्रथम चरण में आप देखेंगे यह वर्गीकरण पहली विशेषता की उपस्थिति या अनुपस्थिति पर आधारित है, जैसे पुरुष या पुरुष नहीं। जो पुरुष नहीं है वो स्त्री है। इन दो विशेषताओं को आगे दूसरी विशेषता वैवाहिक स्थिति की उपस्थिति या अनुपस्थिति के आधार पर विभाजित किया गया है। आंकड़ों के वर्गीकरण का चौथा आधार है आंकड़ों का मात्रा के आधार पर वर्गीकरण। आंकड़ों में संग्रह की गई सूचनाओं की प्रकृति मात्रात्मक होती है। जब ऐसी विशेषताओं के संग्रहित आंकड़ों को वर्गों में समूहित किया जाता है तो वर्गीकरण मात्रात्मक वर्गीकरण कहलाता है। आंकड़ों की परिवर्तनशील विशेषताओं को जिन्हें संख्यात्मक रूप में प्रकट किया जा सकता है, चर कहते हैं। मजदूरी, आयु, ऊंचाई, भार, दूरी, छात्रों के अंक आदि से संबंधित आंकड़े परिवर्तनशील होते हैं। यह सभी चर कहलाते हैं। जैसा कि आप जानते हैं, यह सभी चर मात्रात्मक रूप में व्यक्त किए जा सकते हैं। मात्रात्मक वर्गीकरण को बारंबारता वितरण या बारंबारता सरणी के रूप में दिखाया जाता है। बारंबारता वितरण सामान्यतः आंकड़ों को वर्गों में व्यवस्थित करता है तथा इन वर्गों में से प्रत्येक में आने वाले प्रेषण की संख्या बारंबारता को दिखाता है। मात्रात्मक वर्गीकरण का एक उदाहरण देखिए। 100 विद्यार्थियों के अर्थशास्त्र में प्राप्त अंक का बारंबारता वितरण यहाँ दिखाया गया है। इस उदाहरण में अपरिष्कृत आंकड़ों के रूप में लिए गए 100 विद्यार्थियों के अंकों को मात्रात्मक आधार पर वर्गीकृत किया गया है। इन अंकों को विभिन्न वर्गों में वर्गीकृत करके उनकी बारंबारता ज्ञात की गई है। इसे बारंबारता वितरण कहते हैं, जिसके विषय में हम इस अध्याय में आगे चर्चा करेंगे। मात्रात्मक वर्गीकरण करने के पश्चात हमारे लिए आंकड़ों की तुलना करके निष्कर्ष निकालना सरल हो गया है। हम सरलता से बता सकते हैं कि 90 से 100 तक अंक पाने वाले चार विद्यार्थी हैं। चर की अवधारणा क्या है?
एक गुण या मद जिसका मान समय-समय पर और वस्तु दर वस्तु बदलता रहता है, उसे चर कहते हैं। उदाहरण के लिए किसी वस्तु की मांग उसकी कीमतों के अनुसार परिवर्तित होती रहती है। इस प्रकार मांग एक चर है। सरल शब्दों में कहें तो किसी तत्व की वह विशेषता जिसे संख्याओं के रूप में मापा जा सकता है, चर कहलाती है। चरों को सामान्यतः x, y और z अक्षरों से व्यक्त किया जाता है और यह विशेष मानदंडों के आधार पर एक दूसरों से भिन्न होते हैं। किसी अनुसंधान के दौरान आय संबंधी आंकड़े एकत्र करने पर सभी व्यक्तियों की आय भिन्न-भिन्न पाई जाती है। इस प्रकार आय भी एक चर है। एक विद्यालय में विद्यार्थियों के भार संबंधी एकत्र किए गए आंकड़े भी भिन्न-भिन्न विद्यार्थियों में भिन्न-भिन्न भार दिखाते हैं। इस प्रकार भार एक चर है। चरों को व्यापक तौर पर संतत और विविक्त या खंडित चरों में बांटा जाता है। विविक्त या खंडित चर क्या होते हैं? वह चर जिसके मान परिमित हों या फिर गणितीय रूप से परिमित हो। किसी भी स्थिति में यह किसी अंतराल के सभी मूल्यों को प्राप्त नहीं कर सकता। इसके मान केवल परिमित उछाल से बदलते हैं। यह उछाल एक मान से दूसरे मान के बीच होते हैं, परंतु उसके बीच का कोई मान नहीं आता। खंडित चर एक ऐसा चर है जिसका मूल्य निश्चित होता है तथा जिसके विभिन्न मूल्यों में एक निश्चित अंतर होता है। सामान्यतः इसका मूल्य भिन्न संख्या में नहीं होता, किंतु विशेष परिस्थितियों में भिन्न संख्याओं में समान और निश्चित अंतर है तो वह खंडित चर हो सकता है। प्राय यह किसी वस्तु की गणना का परिणाम होता है जो पूर्ण संख्याओं में बढ़ता है। उदाहरण के लिए एक परिवार के सदस्यों की संख्या, किसी कार्यालय में कर्मचारियों की संख्या आदि खंडित चर के उदाहरण है, क्योंकि परिवार के सदस्यों की संख्या दशमलव में नहीं होती। इसी प्रकार किसी कार्यालय में कर्मचारियों की संख्या भी पूर्ण अंक में होती है। दूसरे तरह का चर है संतत या अखंडित चर। संतत चर का एक निश्चित सीमांत के अंदर कोई भी मान हो सकता है। इसके मूल्यों में कोई निश्चित अंतर नहीं होता है। यह पूर्णांक मान जैसे एक, दो, तीन आदि, भिन्नात्मक मान जैसे एक बटा दो, दो बटा तीन, दो बटा चार आदि तथा वे मान जो यथातथ्य भिन्न नहीं है जैसे दो का वर्गमूल, तीन का वर्गमूल आदि हो सकता है। अखंडित चर किसी भी कल्पित मान को अभिव्यक्त करने में सक्षम है और इनके मानों का अनंत श्रेणी में बांटा जा सकता है।
यह किसी वस्तु के परिमापन का परिणाम होता है, जैसे एक कक्षा में विद्यार्थियों का भार, एक परिवार के सदस्यों की आयु या एक नगर में निवासियों की मासिक आय। उदाहरण के लिए किसी बालक का कद एक निश्चित सीमा के अंतर्गत कोई भी मान हो सकता है। यह संपूर्ण संख्या वाले मान जैसे 90 सेंटीमीटर, 100 सेंटीमीटर या 105 सेंटीमीटर आदि हो सकता है। इसके साथ ही यह भिन्नात्मक मान भी हो सकता है, जैसे नब्बे दशमलव पिचासी सेंटीमीटर, एक सौ दो दशमलव तीन चार सेंटीमीटर आदि, जो पूर्णांक नहीं है। इस प्रकार ऊंचाई चर किसी भी कल्पित मान को अभिव्यक्त करने में सक्षम है और इसके मान को अनंत श्रेणियों में बांटा जा सकता है। यह एक संतत चर है। एक तुलना द्वारा हम खंडित तथा अखंडित चरों के बीच के अंतर को समझते हैं। विद्यार्थियों की संख्या सदैव पूर्ण संख्या में होती है। इसमें दो पूर्ण संख्याओं के बीच का मान नहीं हो सकता। संख्या 34 होगी या 35, चौंतीस दशमलव पाँच नहीं हो सकता, इसलिए यह खंडित चर है। जबकि विद्यार्थियों का भार पूर्ण संख्याओं के बीच का मान भी हो सकता है, जैसे चौवन दशमलव आठ सौ किलोग्राम, इसलिए यह अखंडित चर है। आज की कक्षा को हम यहीं समाप्त करते हैं। आज हमने आंकड़ों के संगठन की आवश्यकता, अपरिष्कृत आंकड़े, वर्गीकरण का अर्थ, उद्देश्य तथा मुख्य विशेषताएं, आंकड़ों के वर्गीकरण की चार विधियां, पहली कालानुक्रमिक वर्गीकरण, दूसरा स्थानिक वर्गीकरण, तीसरा गुणात्मक वर्गीकरण तथा चौथा मात्रात्मक वर्गीकरण के साथ चर की अवधारणा, विखंडित या खंडित चर भी समझा। अगली कक्षा में इस अध्याय को आगे बढ़ाते हुए बारंबारता वितरण के विषय में जानेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।